नमस्काल दोस्तों, Steady IQ पर आप सभी खा बहुत-बहुत स्वागत है So just कुछी दिन पहले की बात है, Elon Musk सुर्खियों में थे क्योंकि Elon Musk की जो कंपनी है Tesla, उसने formally भारत में प्रवेश किया था I think 10 या 15 दिन पहले की ये बात है Now, फिर से एक बार Elon Musk सुर्खियों में आए है Because इनकी जो एक और कंपनी है SpaceX, इसने एक और नया record बनाया है और इसने इस बार ISRO का जो पुराना record था इसको भी तोड़ा है इसने इस record में basically 143 satellites हैं जिनको की एक single launch में जो है orbit में place कर दिया है इस particular वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कि ये जो 143 satellites हैं इनकी क्या खासियत है In fact, मैं आपको बहुत ही interesting images दिखाऊंगा जिससे आपको यह idea लगेगा कि असल में इतनी सारी satellites को हम एक single launch vehicle में किस तरीके से fit in करते हैं And also हम बात करेंगे कि यहाँ पर जो इसरो का पुराना record था वो असल में क्या था चलिए start करते हैं काफी कुछ जानने को मिलेगा इस वीडियो में मेरा नाम है अनिरुद यदि आप लोग इस lecture की PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं मेरे टेलिग्राम चैनल से कर सकते हैं इसके इलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुढ सकते हैं ये देखिए फरवरी 2017 की ये बात है और इस पर्टेकुलर निउस को इंडिया में तो अल्मूस्ट हर एक निउस जेंसी ने कवर किया था लेकिन दुनिया भर में भी इसको कवर किया था आप यहाँ पे देख सकते हैं स्पेस.com ने इसको कवर किया इंडिया लॉंचेज रिकॉर्ड ब्रेकिंग 104 साटेलाइट्स on a single rocket और इसरों ने इसको जब लॉंच किया था तो हमने इसरों ने अपना जो सबसे जादा तगड़ा वेहिकल है जिसको हम मानते हैं PSLV C37 इसके माध्यम से इन साटेलाइट्स को लॉंच किया था जो यह 104 साटेलाइट्स थी इसमें भारत की खुद की 3 साटेलाइट्स थी जिसमें एक काफी नेदरलाइट्स की एक, स्विजरलाइट्स इसराइल, कजाकस्तान, UAE वगएरा वगएरा यह सबी साटेलाइट्स बिल्कुल छोटी-छोटी साटेलाइट्स होती है जिसको की हमने लॉंच किया था बड़ी इंटरस्टिंग बात है कि उस समय जब 2017 में इसरो के द्वारा यह record बनाया गया था तो Elon Musk ने भी उस टाइम पे इसरो की काफी तारीफ करी थी और इनका आप यह वाला देख सकते हैं ट्वीट था फ्लॉइडिलिशियस या ओसम अचीवमेंट बाई इसरो वेरी इंप्रेसिव इस समय भी इनकी जो कंपनी थी यह काफी सारी अच्छे काम कर चुकी थी काफी ऐसे काम कर चुकी थी जो कि दुनिया भर में कई सारी स्पेस एजन्सीज करने की केवल कोशिश कर रही थी उस टाइम पे स्पेसेक्स जो है आपने इनके नाम सुने होंगे तो यह जो स्वेस आप यहाँ पे देख सकते हैं यह वाला जो इमेज है यह असल में फैलकन वान की इमेज है जो कि स्पेसेक्स का सबसे छोटा रियूसेबल लाँच वहिकल है अब इन्होंने अपने उसी लक्षे को आगे बढ़ाते हुए अपने एफर्स को आगे बढ़ाते हुए जैनवरी 2021 में जस्ट अभी संडे की बात है जब स्पेसेक्स ने 143 साटेलाइट्स को एक साथ लाँच किया इन क्विक सक्सेशन जिसके चलते इन्होंने इन्डिया का जो रिकॉर्ड था 104 साटेलाइट्स डिपलोई करने का उसको भी तोड़ दिया है कुछ इमेजिस मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ ये देखिए ये इमेज जो बेसिकली है ये फैलकन की इमेज है फैलकन 9 जो इस बार इन्होंने यूज किया है लाँच करने के लिए ये सेंटर में जो आप देख पा रहे है सिलेंड्रिकल सा जो शेप में है ये असल में फैलकन 9 है इसके साइड में जो ये छोटे-छोटे चीज़ें आप देख पा रहे है ये multiple चीज़ें ये असल में satellites है आपको जाग के काफी हरानी होगी कि ये काफी छोटी साइज में है एक और image आपके सामने पेश करूँगा ये वाली image में भी आप देख सकते हैं किस तरीके से satellites को place किया गया है ये सभी जो है ये सभी यहाँ पे satellites है जिनको की आप इस image में देख पा रहे हैं ये वाली satellites है ये भी satellites है ये भी यहाँ पे satellites है ये सभी यहाँ पे satellites हैं जिनको की धीरे-धीरे space में deploy कर दिया जाता है ये देखिए ये कुछ satellites हैं जो की again थोड़ा सा हम properly देख सकते हैं ये तीन satellites हैं जो कि एक private company की थी जिन्होंने SpaceX को hire किया था कि आप हमारी satellites को space में लगाएंगे तो ये वो तीन satellites हैं जिनके size फिर भी थोड़े ठीक हैं लेकिन जो अधिकतर satellites launch करी गई हैं उनके size almost इस level के होते हैं आप यहां पे देख सकते हैं बिल्कुल छोटा it is almost like जैसे एक computer में एक hard disk होत हैं जिनकों की एक साथ launch किया जाता है खैर कुछ और चीजें जानते हैं इस particular mission के बारे में तो जैसा कि मैंने आपको बताया इस बार जो इन्होंने से अलग है देखिए जादा फरक नहीं है लेकिन basically क्या है कि जो falcon 1 और falcon 9 है ये देखिए falcon 1 ये है उसके बाद falcon 9 ये है उसके बाद ये falcon 1 की improved version है ये भी falcon 9 की improved version है लेकिन जो major फरक है वो basically ये है कि जो falcon 1 वाला launch vehicle है ये केवल और केवल low earth orbit के लिए बनाया गया है हलांकि जो falcon 9 वाला launch vehicle है इसमें आप geostationary orbit में भी अपने payload को place कर सकते हैं यानि कि ये काफी जादा उचाई तक जा सकता है obviously इसकी जो power होगी वो भी जादा होगी इसके अंदर जो engines होगे वो भी जादा होगे जादा powerful engines लगाएगे होगे जादा लंबा भी इसकी height होगी य जो आपको ध्यान रखना है वो ये है कि जो falcon 1 है ये low earth orbit के लिए है और जो falcon 9 है ये geostationary orbits में भी आपकी satellites को place कर सकता है launching कहां से करी गई थी तो standard है ये USA में एक आपका सबसे important launch station है Florida में आप यहाँ पे देख सकते हैं starma किया हुआ है this is Cape Canaveral और almost सभी के सभी launches यहीं से होत सबसे हम आपको time बता रहे हैं and this is basically जो है Sunday की बात है जब इसको launch किया गया था ठीक है at one point very interesting बात वैसे यह है क्योंकि यह जब rocket यहां से launch करता है तो असल में यह इस तरीके से flow करता है south east direction में flow करता है तो जब यह flow कर रहा था पहले इसने Atlantic Ocean को cross किया उसके बाद एक ऐसे time प भी इसका signal पकड़ा था खेर अगर हम कुछ और बात करें तो जो इसमें 143 satellites को launch करवाया गया है इसमें अधिकतर तो commercial satellites ही है कुछ-कुछ government satellites भी है जिनको launch करवाया गया है लेकिन इसका जो सबसे important highlight है यह SpaceX की खुद की जो Starlink satellites है इनको launch किया गया था Starlink satellites कुछी महीने पहले सुर्खियों में थे because यह कहा जा रहा था कि SpaceX के founder Elon Musk का एक सपना है कि वो चाहते हैं कि अब आगे आने वाले समय में हम दुनिया भर को जो internet दे रहे हैं वो असल में through space दें जिसको की इन्होंने space internet के नाम से भी एक बार refer किया था तो यह जो Starlink satellites हैं this was the first batch जिसको की इन्होंने place किया थे in the constellation to be placed in the polar orbit and यह जो satellites है as I told you इसके माध्यम से इनका उदेश यही है कि हम आने वाले समय में पूरे के पूरे विश्व को 2021 तक internet से cover करना चाहते हैं वो भी broadband internet coverage इसकी एक basic सी image आप यहाँपे देख सकते हैं यह आपकी Star Link satellite होगी यह इसका जो है transmitting signal होगा यह इसका receiving signal होगा जिसके माध्यम से यह पूरे दुनिया को cover करना चाहते हैं and they want to provide internet to it right कुछ और highlights हैं interestingly एक satellite इसमें NASA के द्वारा भी बेजी गई थी ठीक है तो यह भी आप देखने में काफी interesting लग रहा है कि अब NASA भी private companies के उपर rely कर रही है and obviously the most important thing is कि अब SpaceX ने अपना जो ride share program है उसको formally launch कर दिया है इनका ये मानना है कि आने वाले समय में जिस किसी का भी मन हो जिसको लगता है कि उसके पास कोई छोटी मोटी satellite है और वो एक ride book करना चाहता है space में तो वो directly SpaceX को contact कर सकता है और अपनी एक ride book कर सकता है Interestingly यहाँ पर ये भी कहा जा रहा है कि जो पैसा charge किया है SpaceX ने इन satellites को launch करने के लिए वो काफी कम है आपको मालूम होगा India जो charge करता है वो भी काफी कम है हाला कि हमें rates नहीं मालूम क्या prices है कुछ unofficial sources से rates सामने आये हैं but we don't want to discuss that because कुछ officially सामने नहीं आया है लेकिन ये चीज़ sure है कि अब जो SpaceX है वो इस चीज़ को completely commercialize करने पर आ चुका है now क्या इस mission की कोई downside भी है तो जी हाँ even दो हमने बात करी कि काफी अच्छी बात है काफी बड़ा record इनोंने बनाया है काफी सारी satellites नोंने launch की हैं लेकिन ऐसे missions की कुछ downsides भी होती हैं ये वो लोग बताते हैं जो क कि असल में इन satellites को track करते हैं कि space में कितनी satellites हैं कहां पे located हैं and so on. So जो regulators हैं उनका ये मानना है कि इतनी सारी satellites को एक साथ launch करना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है कि हम track करें और identify करें इन objects को जो की space में हैं. Secondly इनोंने ये भी कहा है कि जब ये Transporter 1 launch हुआ, obviously जब Falcon 9 ने launch किया तो काफी सारा debris भी है जो कि इसकी वज़े से generate हुआ होगा, काफी सारा मलबा कहते हैं, कचरा कह सकते हैं, जो कि space में धीरे-धीरे बढ़ रहा है. तो ये भी हमारे लिए एक problem हो रही है कि जितनी जादा satellites space में आ रही है, उतना जादा debris भी space में इकठा हो रहा है. एक image आपको दिखाना चाहूंगा, ये image NASA के द्वारा दिखाई गई image है, इसमें आप देख सकते हैं, कितना सारा space debris है, जो कि Earth के low Earth orbit में located है. ये सारा का सारा जो येलो कलर में आप देख पा रहे हैं, ये असल में मलबा है, जिसको की हमने अभी तक space से clear नहीं किया है. तो मानव क टोल्ड यू कि satellites के launches तो बढ़ रहे हैं, लेकिन कहीना कहीं ये चिंता का विशे भी बन चुका है. All in all, what we can say is, कि जो ये ride share launch है, ये कहीना कहीं जो regulators है, उनके लिए बहुत बड़ा nightmare बन सकता है आगे आने वाले समय में. खेर, now is the time to enjoy this feat, जो कि SpaceX ने यहाँ पे achieve किया है, इस के साथ इस वीडियो को खतम करता हूँ. यदि आप लोग study IQ की app को download करना चाहते हैं, तो Google Play Store से इसको download कर सकते हैं, और इस app पे मैंने आपके लिए special course launch किया है, 1000 MCQs quality, यदि आप UPSC की त्यारी कर रहे हैं, तो इस course को launch, buy करना ना भूले. Thank you for listening, stay tuned and stay safe.